हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, बिहार पंचायत राज विभाग के तरफ से एक बहुत ही अच्छी खबर सामने आ रही है, जिसमें बताया जा रहा है बिहार के सभी पंचायतों में 8000 सहायक कार्यपालक के लिए बहाली लिया जाएगा। बहाली की प्रक्रिया क्या होगी, आवेदन कैसे होगा, सहायक कार्यपालक क्या होता है, योग्यता क्या रखी गई है, इस रिगार्डिंग आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो वीडियो को कंप्लीट देखें और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करने के साथ ही वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें। चलिए अपना वीडियो हम शुरू करते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि हमारे स्क्रीन पर एक प्रभात पेपर की कटिंग है, जिसको हम अपने टेलीग्राम चैनल पर दे देंगे। उस टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से जाकर के आप इसे पढ़ सकते हैं। इसी के रिगार्डिंग आज हम आपको सहायक कार्यपालक की वैकेंसी का डिटेल्स आपको देने वाले हैं। यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि पंचायतों में बहाल होंगे 8000 नए पंचायत कार्यपालक सहायक। अब सवाल ये उठता है कि आखिर ये कार्यपालक सहायक क्या होते हैं, तो हम आपको बता दें कि कार्यपालक सहायक, जिसको इंग्लिश में Executive Assistant बोला जाता है, जिनका Rtps काउंटर पर कंप्यूटर ऑपरेटर का काम होता है। मान लेते हैं कि आप जाते हैं आय जाति निवास प्रमाण पत्र बनवाने के लिए या फिर राशन कार्ड के लिए आवेदन करने के लिए, तो Rtps काउंटर पर कार्यपालक सहायक ही होते हैं जो आपका आवेदन ऑनलाइन करते हैं। उसी कार्यपालक सहायक के लिए यहाँ पे 8000 वैकेंसी लिया जाएगा। अब हम बात करते हैं कि बहाली की प्रक्रिया क्या होगी, तो यहाँ पे साफ साफ बताया गया है कि हर पंचायत में एक Rtps काउंटर खोला जाएगा। उस Rtps काउंटर को ऑपरेट करने के लिए यानी कि संचालन करने के लिए एक कार्यपालक सहायक को रखा जाएगा। बहुत से पंचायत में Rtps काउंटर खुल भी गए हैं, लेकिन वहां पे कार्यपालक सहायक के लिए अभी वैकेंसी नहीं किया गया है, तो उसी के बारे में यहाँ पे बताया जा रहा है। अब हम बात करते हैं कि योग्यता क्या रखी गई है। तो देखिए, यहाँ पे तो योग्यता की कोई बात नहीं है, लेकिन मैं अपने अनुभव के अनुसार बताता हूँ कि इसमें इंटरमीडिएट या ग्रेजुएशन पास होना चाहिए। साथ ही साथ आपको कंप्यूटर का ज्ञान, कंप्यूटर का कोई एक सर्टिफिकेट हुआ, जैसे ADCA, DCA जो भी सर्टिफिकेट है उसको आपको साथ में देना होगा। और हम आपको बता दें कि यह कंटेक्ट बेसिक पर बहाली लिया जाता है, लेकिन हालांकि बाद में आगे चल कर के इसको परमानेंट भी कर दिया जाता है। बहुत दिनों तक लोग काम करते हैं। तो हम आपको बता दें कि जो भी यहाँ पे वैकेंसी होती है, बेल्ट्रॉन नाम का एक कंपनी है, उसी के माध्यम से यहाँ पे वैकेंसी लिया जाता है कार्यपालक सहायक के लिए, क्योंकि बिहार सरकार ने बेल्ट्रॉन नाम के कंपनी को इसका कंटेक्ट दे रखा है, उसी कंपनी के माध्यम से कार्यपालक सहायक का चयन किया जाता है और उसी कंपनी के माध्यम से आपको काम करना होता है। हालांकि यहाँ पे अभी ऑनलाइन या ऑफलाइन किसी भी प्रकार का आवेदन नहीं किया जा रहा है। अगर आवेदन होता है जब भी तो हम आपको वीडियो के माध्यम से बहुत ही जल्द बता देंगे। तब तक बने रहिए हमारे साथ। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक करने के साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर दें और आपका जो भी सवाल है कमेंट बॉक्स के माध्यम से आप हमसे पूछ सकते हैं। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।